बहुत बहुत धन्यवाद। तारीख है सत्रह फरवरी दो हज़ार तेईस समय गया zero nine double pin two four A M. देखिए ऑल ओवर वर्ल्ड में मीडिया जगत को एक इन्फॉर्मेशन दी जा रही है। आज दोपहर ढाई बजे से मीडिया कैमरा लगाने की परमिशन दी जा रही है आपको रशिया में। जब आप मॉस्को एयरपोर्ट पर पहुंचेंगे तो वहाँ से आपको रिसीव किया जाएगा कासल रोमियो की टीम द्वारा। और आप लोग सुपर बॉम्ब ब्लास्ट मतलब न्यूट्रॉन ब्लास्ट कैप्चर कर पाएँगे। वीडियो कैप्चर करने के लिए आपको पोजीशन वगैरह सब तय की जाएगी, आपको दी जाएगी। ब्लास्ट संडे को होना है। ये कंट्रोल्ड ब्लास्ट है जो कि रशियन ऑयल फ़ील्ड में किया जा रहा है, ताकि ज़मीन के नीचे के तेल को एक जगह इकट्ठा किया जा सके। ये दो लोकेशन पर ब्लास्ट हैं। पहला ब्लास्ट साढ़े तेरह मेगाटन का किया जाएगा। ठीक है जी। वीडियो कैप्चर करने की जो कॉस्ट है थ्री हंड्रेड करोड़ रुपीज़ है। थ्री हंड्रेड करोड़ में आप अपने कैमरे लगा सकते हैं एक डिस्टेंस पे अलग अलग एंगल्स पे। अगर आप हवा से हवा से भी आप कैप्चर करना चाहते हैं जेट में से तो आप अपने कैमरे लेकर के जा सकते हैं। इसके लिए स्पेशल फैसिलिटी मुहैया करा दी गई है। आज दोपहर ढाई बजे से आप किसी भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मॉस्को में या मॉस्को एयरलाइंस में आप बात कर सकते हैं। कासल रोमियो की टीम आपको रिसीव करेगी, कासल रोमियो और Castle Yankee. दोनों ही ब्लास्ट Castle Yankee के हैं, जो कि साढ़े तेरह मेगाटन के ब्लास्ट हैं। मैं Hitesh Mandal, Twitter handle at the rate Hitesh one ये कंपनियाँ मेरी हैं। <clears throat> ये पूरी तरह से कंट्रोल ब्लास्ट हैं, पॉपुलेशन वहाँ से हटाई जा चुकी है। और जहाँ पर रशियन ऑयल फ़ील्ड है, जहाँ ऑलरेडी पहले से रशिया के जो रिफाइनरीज है, वहाँ पर ब्लास्ट नहीं किया जा रहा, ब्लास्ट किया जा रहा है थोड़ा उससे अलग हट के जगह पे। और ये ट्राई है ज़मीन के नीचे के क्रूड ऑयल को एक जगह लाने की, ठीक है। एरिया वाइज ये ब्लास्ट नब्बे किलोमीटर का एरिया कवर करेगा, मतलब 90 किलोमीटर डायमीटर में एरिया कवर करेगा। वर्ल्ड की जो बड़ी एजेंसीज हैं, जो ब्लास्ट का डेटा या और कुछ लेना चाहती हैं, इसकी परमिशन आपको कासल ब्रावो से लेनी होगी। ये आपको मॉस्को एयरपोर्ट पे ही पता लगेगा, इसलिए आपके लिए फ़ोन लाइंस खुली हैं। आप फ़ोन जहाँ करेंगे मैं बता देता हूँ, आज शाम, आज दोपहर ढाई बजे से फ़ोन कॉल स्टार्ट हो रही हैं। इसके लिए आपको मैं बता देता हूँ, सीधे तौर पे रशियन एम्बेसी कॉल करना है।
रशियन एम्बेसी दिल्ली या ऑल ओवर वर्ल्ड में आप रूस की, रूस के दूतावास में जा करके अपना पास ले सकते हैं। अगर कोई सिविलियन या कोई भी वर्ल्ड पॉपुलेशन में इस ब्लास्ट को देखना चाहता है तो हंड्रेड करोड़ रुपीज़ है, थ्री हंड्रेड करोड़ रुपीज़ कैप्चरिंग का है। आप अपने मोबाइल फ़ोन से ब्लास्ट कैप्चर कर सकते हैं। ये ब्लास्ट बहुत ही आ, क्या कहते हैं सिक्योर तरीके से किया जा रहा है। रशियन गवर्नमेंट इस ब्लास्ट को करेगी। वर्ल्ड में हम किसी भी सैंक्शन को नहीं मानेंगे। रशियन ऑयल फ़ील्ड मैंने परचेज़ किया है और वहाँ से हम ऑयल निकाल कर आएँगे। यदि सऊदी अरेबिया या ओपेक नेशंस को ऐसा लगता है कि वो हमें रोक सकते हैं तो आप कोशिश करके देखिए, हम आपकी नहीं सुनेंगे। एक बात और है, संडे को ये किस समय ब्लास्ट किया जाएगा इसकी इन्फॉर्मेशन कल शाम को आपको दी जाएगी। आपका रहना, आपका खाना, इसकी जिम्मेवारी हमारी होगी। पर कोशिश ये कीजिएगा कि आप लोग अपने साथ किसी भी प्रकार का हथियार नहीं लेके जाएँगे। वहाँ किसी भी तरह का कैनिबलिज्म, रेप या किडनैपिंग नहीं होगी। आप सेफ सेफली जाएँगे और सेफली आएँगे। 300 करोड़ रुपीस मीडिया कैप्चरिंग है, वन कैमरा। मल्टीपल कैमरे कैमरा लगाने पे 50 करोड़ रुपया, जी हाँ 50 करोड़ इंडियन रुपीस में पेमेंट है। यूएस डॉलर में नहीं है पेमेंट, इंडियन रुपीस में होगी। ठीक है, ये पेमेंट आप वहाँ करेंगे, कन्वर्ट कराने के लिए आप रशियन रूबल में इसकी पेमेंट कर सकते हैं। एक और बात, किसी भी देश से कोई भी इंटेलिजेंस एजेंसी वहाँ चाहे तो जाके देख सकती है ब्लास्ट कब कहाँ कैसे होना है। ये हमारा जो है बिजनेस वर्क है। जिस प्रकार आप माइनिंग में डायनामाइट का ब्लास्ट करते हैं, उसी प्रकार हम क्रूड ऑयल निकालने के लिए न्यूट्रॉन का ब्लास्ट करेंगे। वैसे कोशिश तो ये है कि न्यूट्रॉन ब्लास्ट से कंट्रोल हो जाए। दो ब्लास्ट होंगे जो कि कंट्रोल्ड है। अगर उसका डेटा नहीं होता है तो फिर रिपीट ब्लास्ट ठीक डेढ़ महीने के अंदर किया जाएगा, जो कि हाइड्रोजन का होगा। न्यूट्रॉन ब्लास्ट जिसको क्या कहते हैं आपका Castle Yankee भी बोलते हैं, ये इसकी जो हीट है ये साढ़े तेरह मेगा टन की मिट्टी ज़मीन से ऊपर उछाल के उसको चट्टान में कन्वर्ट कर देता है और ऊपर की सर्विस सरफेस इतनी स्ट्रांग हो जाती है कि जिससे ड्रिलिंग करने के बाद हैवी से हैवी मशीनरी लगाने के बाद भी ज़मीन नहीं बैठती है। तो इसलिए जो है पूरा विश्व इस वीडियो को देख सकता है, सारे न्यूज़ मीडिया चैनल्स देख सकते हैं, गवर्नमेंट्स देख सकती हैं। अगर कोई गवर्नमेंट या आपका क्या नाम है, ऐसी कोई, ऐसा कोई देश डेटा इसलिए माँगता है कि वो न्यूक्लियर बॉम्ब या किसी प्रकार की रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जा सके, तो आपकी गलतफहमी है, हम ऐसा कोई डेटा आपको नहीं देने वाले हैं। ये सिर्फ एंजॉयमेंट पर्पस है, अगर आप देखना चाहें तो आप जाके देख सकते हैं। पहला ट्रायल ब्लास्ट आज दोपहर ढाई बजे किया जा रहा है। इसमें हीट नहीं निकलेगी, सिर्फ बॉम्ब जो है उसको प्लेस करके ड्रॉप किया जा रहा है। ड्रॉप करने के बाद उसकी लोकेशन, पोजीशन और सारी चीज़ें कैलकुलेट की जाएगी कि उसकी जो है आपकी शॉक वेव कहाँ तक है। रशियन गवर्नमेंट के साथ Hiteshray1 कॉरपोरेशन जी हमारा जो है कोलाब्रेशन हुआ है और रशियन ऑयल फील्ड से ऑयल निकालने के इस मेथड को हम यूज़ कर रहे हैं। ये मेथड पहले भी यूज़ किया जा सक चुका है आरामको के अंदर। आरामको द्वारा इस मेथड को यूज़ किया जा गया था और आरामको कंपनी भी मेरी ही है जो सऊदी अरेबिया और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के बीच में ऑयल डील की एक कंपनी है। इसके बाद रशियन ऑयल फील्ड से ऑयल निकालने की का काम हमारी कंपनी के पास होगा, Hiteshray1 कॉरपोरेशन के पास। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर किसी को किसी भी प्रकार का कोई सवाल पूछना हो, स्पेशल प्रिविलेज इसमें किसी को नहीं मिलेगी क्योंकि बहुत सिक्योरली क्वेश्चन भी किया जा रहा है। इसमें एक और बात बता दूं, सिर्फ पैसा होना ज़रूरी नहीं है। यदि आप मीडिया में, मीडिया हाउसेज में वो प्रोफाइल नहीं रखते हैं तो आपको ब्लास्ट कैप्चर करने नहीं दिया जाएगा। ये नहीं कि आप सिर्फ पैसे लेके आ गए और आप ब्लास्ट देखने चले गए। जिन बातों को आपको बताया जाए वो आप करेंगे। ब्लास्ट के दौरान आप अपने गॉगल्स नहीं हटाएंगे, सेफ्टी मेजर्स का पालन करेंगे। अगर आपने किसी भी समय ब्लास्ट के समय या गॉगल्स हटाई या कोई भी दुर्घटना होती है और कैमरे के अंदर आपकी बेवकूफ़ी पकड़ी जाती है तो जिम्मेवारी आपकी होगी। आपका किसी भी प्रकार का इंश्योरेंस नहीं होगा। आप अपनी इन्फॉर्मेशन अपनी एम्बेसी और अपने देश को दे के आएंगे। आपके पास वैलिड वीज़ा और पासपोर्ट होना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।